ये कहानी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये आपके अंदर को झकझोर कर रख देगी, आपको हिला कर रख देगी और ऐसे इंस्पायर करेगी कि आप सोच भी नहीं सकते हो। मैं आपको बताने जा रहा हूँ ओलंपिक्स गेम्स के हिस्ट्री का one of the greatest iconic moment के बारे में। साल 2008 का बीजिंग ओलंपिक्स चल रहा था और गेम चल रहा था वेट लिफ्टिंग का। मैथियास अलेक्जेंडर जो जर्मनी के वेट लिफ्टर थे, वो अपने कॉम्पिटिटर से पीछे चल रहे थे और ऐसा लग रहा था कि मैथियास गोल्ड के रेस में पीछे चल रहे हैं। लेकिन सरप्राइजिंगली लास्ट राउंड में मैथियास ने अपने कॉम्पिटिटर से ज़्यादा वेट उठाकर अनएक्सपेक्टेडली गोल्ड मेडल जीत लिया। और गोल्ड मेडल जीतने के बाद वो स्टेज पर खूब रोए। अब लोगों को लगा कि भाई सब तो मुस्कुराते हैं, हंसते हैं, लेकिन ये रो क्यों रहे हैं, और बहुत ज़्यादा रोने लगे। और उसके बाद जब उनको गोल्ड मेडल दिया गया तो उन्होंने एक फ़ोटो को निकाला और उसको चूमने लगे और कहा कि ये गोल्ड मेडल मेरी वाइफ को समर्पित है। वो फ़ोटो उनकी वाइफ का था। चलिए थोड़ा सा स्टोरी को रिवाइंड करते हैं। Mathias Steiner ऑस्ट्रिया में पैदा हुए थे और बचपन से उनको वेट लिफ्टिंग का शौक़ चढ़ गया था और वो वेट लिफ्टिंग करने लगे थे। लेकिन बचपन में ही जब वो वेट लिफ्टिंग करने लगे तो वेट उनके पैर में गिर जाने के कारण उनका पैर का हड्डी टूट गया और डॉक्टर ने उनको बोला कि आप कभी भी अपनी ज़िंदगी में वेट लिफ्टिंग नहीं कर पाओगे। और उनका एक सपना था कि मुझे गोल्ड मेडल जीतना है, मुझे ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतना है। तो सबको ही बोला कि अपने ख्वाब को, अपने सपने को छोड़ दो, तुम कभी वज़न नहीं उठा सकते। लेकिन मैथियास ने हार नहीं मानी, अपना इलाज कराया, रिहैब में रहे, उसके बाद फिर से उन्होंने प्रैक्टिस शुरू कर दी। और 2004 के एथेंस ओलंपिक में उसने ऑस्ट्रिया को रिप्रेजेंट किया, लेकिन वो सातवें पोजीशन पर रहे। ओलंपिक्स के बाद उनके देश के फेडरेशन में कुछ चेंजेस आए, कोच बदल गए, तो उनको भी दिक्कत आई, तो वो वहाँ से शिफ्ट होकर के जर्मनी चले गए। लेकिन जर्मनी में उनके पास जर्मनी की नागरिकता नहीं थी, लेकिन वहाँ उनकी मुलाकात होती है उनकी वाइफ सुजैन से। उससे दोस्ती हुई, दोस्ती प्यार में बदल गई, उसके बाद शादी हो गई। उनका करियर अच्छा चल रहा था और उनको नागरिकता भी मिल गई। उनके पास सब चीज़ था, एक वाइफ थी, एक अच्छा सा प्रोमिनेंट करियर था और लाइफ में खुशियाँ ही खुशियाँ थी। लेकिन एक पल में उनकी लाइफ से ये सब छिन गया, ये सब बर्बाद हो गया। उनकी वाइफ एक कार एक्सीडेंट में मारी गई और जाते जाते उनकी वाइफ ने उनसे एक प्रॉमिस लिया, एक वादा लिया कि तुम्हें गोल्ड मेडल जीतना है। और उनकी वाइफ का वो ख्वाब था कि स्टेनर अपनी लाइफ में ओलंपिक गोल्ड मेडल जीते। लेकिन उनकी वाइफ के जाने के बाद मैथियास डिप्रेशन में आ गए। उनको समझ में नहीं आया कि मैं क्या करूं, वो गहरे सदमे में चले गए। लेकिन उनके दिमाग में यह बात खटक रही थी, उनके दिल में यह बात खटक रही थी कि मेरी वाइफ ने मुझे गोल्ड मेडल जीतने का प्रॉमिस किया है। तो वो फिर उस दुख को पार पाते हुए लग गए हद पार मेहनत में। और वो जिम में जितना भी पसीना बहाते थे, जितना भी वेट लिफ्टिंग करते थे, सिर्फ अपनी वाइफ की याद में करते थे।
तो ऐसे ही मेहनत करते करते वो ओलंपिक्स में पहुंच गए और पहली कंपटीशन में हारने के बाद, पहले कंपटीशन में अपने कॉम्पिटिटर कॉम्पिटिटर से पिछड़ने के बाद हैरत अंगेज़ तरीके से लास्ट राउंड में हाईएस्ट वेट उठाकर और टोटल चार सौ इकसठ के जी का वज़न उठाकर वो गोल्ड मेडल जीत लेता है और वो स्टेज पे इतना रोने लगता है। और ये ओलंपिक्स के हिस्ट्री का सबसे आइकॉनिक और सबसे ग्रेटेस्ट मोमेंट है, क्योंकि वो वो जीत को अपनी वाइफ को समर्पित करता है और ये बोलता है कि ये मेरी वाइफ की वजह से हुआ है। और वो ऐसे बोलता है कि मेरे अंदर पता नहीं कहाँ से इतना ताकत आ गया उस वक्त। दोस्तों, मैथियास कहते हैं कि आपकी ज़िंदगी जैसा आप सोचते हो वैसे कभी नहीं होती। आप उनकी स्टोरी को देख सकते हो, बचपन में उनका पैर टूट गया, सबने उनको बोला कि अपना ख्वाब छोड़ दो। उनकी वाइफ जब उनकी लाइफ ट्रैक पे थी, उनके पास सारी खुशियाँ थी, उनका एक सपोर्टर था, लेकिन एक पल में, एक सेकंड में सारा चले गया। लेकिन मैथियास अपने गोल से, अपने ट्रैक से नहीं भटके। उन्हें पता था कि मुझे गोल्ड मेडल जीतना है और इस मुसीबत ने, इस दुख मुसीबत ने उनको इतना स्ट्रांग बनाया कि अंत में वो गोल्ड मेडल जीत ही गए। तो मैथियास की स्टोरी से हमें यह सबक मिलता है, ये लेसन मिलता है कि लाइफ में जब तक हम मुसीबतों का सामना नहीं करेंगे, मुसीबतों को नहीं झेलेंगे, तब तक हम एक बड़ा इंसान नहीं बन सकते, हम एक कामयाब इंसान नहीं बन सकते। लाइफ में मुसीबतें सबकी होती हैं, लेकिन मुसीबतें अलग अलग तरीके से आती है, अलग अलग प्रकार से आती है, लेकिन वो मुसीबतें जब इंसान को मजबूत बनाती हैं तब वो इंसान आगे चलकर कामयाब बनता है, आगे चलकर काबिल बनता है। बिना मुसीबतों के कोई इंसान बड़ा नहीं बनता। मैथियास की कहानी से हमें ये ग्रेटेस्ट लाइफ लेसन सीखने को मिलता है। मैथियास कहते हैं कि लाइफ आपके तरह कभी नहीं चलेगी, जैसे आप सोचते हो वैसा कभी नहीं चलेगी, लेकिन आपको उन ऑड सिचुएशंस में भी अपना बेस्ट देना है, अपना मेहनत करना है, ताकि आप कामयाब बन सको, ताकि आप सफल बन सको। सो ये था एक छोटा सा स्टोरी। कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर दें ताकि मैं इम्प्रूव कर सकूं। This is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.